Jind में आज किसान आंदोलन की तस्वीरें उस वक्त ताज़ी हो गईं जब सैकड़ों की तादाद में किसान ने Khatkar Toll Plaza पर कब्जा किया और धरने पर बैठ गए। खराब फसलों की स्पेशल गिरदावरी और मुआवजे की मांग को लेकर भड़के किसानों में इस कदर रोष था कि किसानों को मनाने में प्रशासन के हाथ पांव फूल गए थे। करीब दो घंटे तक एस डी एम राजेश कोथ को किसानों ने टोल प्लाजा पर रोके रखा। किसानों ने जिद पकड़ ली थी कि या तो डी सी उनके बीच आएं या फिर ए डी सी को भेजें, वरना उनका धरना जारी रहेगा। किसान नेताओं ने इस मौके पर कहा कि सरकार और प्रशासन ने Jind के किसानों को मुआवजा न देकर आंदोलन में अपनी हार की टीस मिटाई है, जिसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
देखिए, आज जो प्रमुख मांग है वो है फसलों का मुआवजा। जो पिछला खरीफ सीजन था उसमें जो फसलें बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, अब तक कई ज़िलों में उसका मुआवजा नहीं मिल रहा है। तो शुरुआत में तो कहीं किसी भी ज़िले में नहीं मिल रहा था, लेकिन जैसे जैसे ज़िले आंदोलन लड़ते गए तो उन ज़िला में मिलना शुरू हो गया। तो अभी Jind में किसी भी गांव में एक भी पैसे का मुआवजा नहीं आया है, जबकि Jind में बहुत ज़्यादा फसलें ख़राब हुई, चाहे बात अंबाड़ी की कर लें या बात दूसरी फसलें कर लें, बहुत ज़्यादा फसल ख़राब हुई हैं। तो इसलिए उनको मुआवजा दिया जाना चाहिए दिया जाना चाहिए जल्द से जल्द। और जो गिरदावरी जो ठीक तरीके से नहीं करी गई है, जिन गांवों में सौ सौ परसेंट का नुकसान हो रहा है वहाँ भी अठारह परसेंट पंद्रह परसेंट खराबी दिखाई गई है, ताकि किसानों का शोषण किया जा सके। तो आज यहाँ पे तमाम गांवों के किसान इस Khatkar Toll पर इकट्ठे हुए हैं और इनकी मांग यही है कि जल्द से जल्द तमाम गांवों को मुआवजा दिया जाए, जैसे अन्य कुछ जिलों के गांवों में मिल चुका है।
कितने आप कह रहे थे कि उन्हीं जो जिलों को टारगेट किया गया है जहां पर आंदोलन ज्यादा तेज।
देखिए, बात सिर्फ जिलों की नहीं, उन राज्यों की भी अगर हम बात करें, जैसे Haryana पंजाब ने आंदोलन बहुत मजबूती से लड़ा, तो भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड में से Haryana और पंजाब की सदस्यता खत्म कर दी गई। Haryana था इरिगेशन वाले सेक्टर में एक मेंबर Haryana का, पंजाब का एक सेक्टर था पावर वाले, उसमें पंजाब का एक मेंबर, तो Haryana पंजाब की मेंबरशिप हटा दी। आप ठीक उसी तरीके से जिले वाइज यदि आओगे तो इसमें कोई दो राय नहीं, पूरे Haryana में Jind जिले ने सबसे अधिक मजबूती से आंदोलन लड़ा था। तो आप यह एक हैरानी की बात है कि Jind जिले में ही मुआवजा किसानों को नहीं दिया जा रहा।
कितने मुआवजे की मांग कर रहे हैं? पर
देखिए, जहां पे जिस अनुसार नुकसान हुआ वो तो गिरदावरी के अनुसार मिलेगा, वो तो भाई जिसमें पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा हो रहा है वहाँ पे ज़्यादा मुआवजा मिलेगा। तो जो गिरदावरी हो रखी है ठीक तरीके से जो हुई है, जो जायज़ नुकसान जो हो रहा है, फर्जी नहीं अगर भाई किसी का हो रहा है पचहत्तर परसेंट दिखा दिया बीस परसेंट, वो नहीं, जो उनका हकीकत में जो उनका नुकसान होया है उस अनुसार उनको उपयुक्त मुआवजा मिलना चाहिए।
किसानों के इस प्रदर्शन में महिलाओं ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और सरकार के खिलाफ जबरदस्त हुंकार भरी। किसानों के रोष को देखते हुए Khatkar Toll पर भारी संख्या में पुलिस फोर्स की भी तैनाती की गई थी, लेकिन किसानों में गुस्सा इस कदर था कि जब तक ADC Shahil Gupta किसानों के बीच नहीं पहुंचे और उन्हें ठोस आश्वासन नहीं दिया, तब तक किसान धरने से उठने को तैयार नहीं हुए।
ये आज मुआवजे का मामला है, किसानों का मुआवजा, क्योंकि हमने बहुत दिन हो गए आंदोलन हमारा चौदह
एक भी रुपया नहीं आ रहा अब तक।
चौदह सितंबर को खत्म हो गया था हमारा।
साथियों, मैं पहले भी इस टोल के ऊपर बोल के गया था, केवल हम अगर सरकारों के भरोसे, अफसरों के भरोसे, एस डी एम के भरोसे, डी सी के भरोसे या पटवारी के भरोसे बैठेंगे तो आपको मुआवजा नहीं मिलेगा।
हमने बार बार पता कराया मुआवजा चाहिए मुआवजा, और सरकार ने घोषणा कर रखी है कि मुआवजा देंगे, लेकिन हमने जब कृषि मंत्री से मीटिंग करी चंडीगढ़ में, उसने कहा भाई मैंने पाँच सौ छियासी करोड़ मुआवजा दे दिया किसानों को, तो हम तो वहाँ नफराम हो गए, वहाँ मिल गए किसानों को मुआवजा।
जो बात भाई डॉक्टर सुशील नरवाल ने कही, गजब की सेटिंग होती है।
लेकिन जब हमने पता कराया कि भाई किसानों को मुआवजा, तो Jind डिस्ट्रिक्ट में मुआवजा नहीं आया।
अगर किसी बीमा कंपनी को अगर एक ब्लॉक को दस करोड़ रुपए देने हो मुआवजे के रूप में, मान लिया अरेवा ब्लॉक की बात कर लेते हैं, अगर दस करोड़ रुपए किसी बीमा कंपनी ने बांटने हो और जब एक करोड़ रुपया में डी सी एस डी set होंगे हो तो एक करोड़
और जो कि इतना शांतिपूर्ण आंदोलन हम चलाने की कोशिश करा हाँ कि भाई हमारे मुआवजा नहीं आया तो इसका मतलब हम कमज़ोर हैं या हमें इसका मतलब सरकार से डरे हैं। वो मुद्दा था।
मुआवजा किस चीज का मांग रहे हो आप?
रुपये देगी, दस करोड़ देगी, बोल की बताओ पहले
ये जो पीली सुंडी है, हरी सुंडी है, जो कि बाड़ी बर्बाद हुई, धान बर्बाद हुए, ये सरसों बर्बाद हो रही है, बर्बादी बर्बादी है।
एक करोड़ देगी ना। बीमा कंपनी किसान के पैसे अफसरशाही में बांट देती है, अफसरों के मुंह बंद हो जाते हैं और हमारा हक जो है अफसरों के घरों में चला जाता है या बीमा कंपनी खा जाती है।
और खासकर हमारा जुलाना एरिया जिसमें जो कि सैकड़ों एकड़ जमीन इसी जो अभी भी जाके चेक कर दो पानी के भरे हैं।
तो फिर आज क्या किया आपने
आज हमने यहाँ धरना लगा, लगा दिया
और वो इसलिए बांट देती है
टोल पर?
टोल पर, और अभी डेढ़ बजे डी सी साहब बाहर गए हुए हैं, ए डी सी आओगे, एस डी एम आओगे Jind के, वो क्या कहे हैं, क्या आश्वासन दे हमने, उसके बाद हम इमरजेंसी मीटिंग बुला के फैसला सुनाएं।
कि जब भी हमारी फसल खराब होती है हम उस टाइम पर नहीं संभालते। आपने बुरा लगा शायद, मैंने बहुत बार कहा कि मुआवजे का केंद्र संभालियो।
जो भी हमारे एस डी एम साहब उचाना ने जो बात रखी, मैं इनसे एकदम पूरी तरह सहमत हूँ। जो भी आपके खराबे का मुआवजा बनता है, आज डी सी साहब भी चंडीगढ़ इसी मामले में गए हुए हैं, स्पेशली आपकी फाइल लेके कि जी जो ये मुआवजे की अमाउंट था ये अब तक क्यों नहीं है। हम सब का, पूरे प्रशासन का जो Jind में है उसका यही प्रयास है कि सभी गांवों का, ना केवल उचाना Jind बल्कि सफीदों का, नरवाना का, कोई भी गांव है, सभी गांव में जो मुआवजा बनता है सभी किसानों के खातों में तुरंत पहुंचा दिया जाए। और जो डिले हुआ है उसके लिए भी हम अगर कोई रिस्पॉन्सिबल है, जैसे कि बात है सुखबेन की और लोधर की, ये भी बात की गई, तो जहां भी अगर कोई पटवारी बदमाशी करता है या कोई और सरकारी कर्मचारी किसी प्रकार की इस प्रकार की हरकत करता है जिससे आम जन को या हमारे किसान भाई को कोई दिक्कत हो रही है, तो उस पर हम सख्त कार्रवाई करेंगे कानून के दायरे में रहते हुए। इस बात का मैं और डी सी साहब की तरफ से मैं आपको पूरा आश्वासन देता हूँ। दूसरी, मुआवजे की बात, खराबे की बात, कहीं भी किसी से भी किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होगा। जो हमने आपसे यहाँ वादा किया है हम उस पर पूरा खरा उतरेंगे और आपको जो आपका हक बनता है वो हम जरूर दिलाएंगे।
A D C Shahil Gupta के आश्वासन पर किसानों ने Khatkar Toll का धरना तो खत्म कर दिया, लेकिन किसान नेताओं ने यहां तक ये भी कहा कि एक घंटे के अंदर किसान संगठनों और Khatkar Toll कमेटी की इमरजेंसी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में कोई भी बड़ा फैसला लिया जा सकता है। बता दें कि Khatkar Toll कमेटी की ओर से बीते दिनों मुआवजे को लेकर सरकार और प्रशासन को चेतावनी सहित आठ मार्च तक का अल्टीमेटम दिया गया था, मगर प्रशासन की ओर से कोई आश्वासन न मिलने के चलते आज किसानों ने Khatkar Toll पर कब्जा कर लिया, जिसके बाद प्रशासन को एक बार फिर किसानों के आगे नतमस्तक होना पड़ा। Jind से अनिल कुमार, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।